राधे राधे, जय श्री कृष्ण। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत है। भक्तों, आज की वीडियो में हम अधिक मास, पुरुषोत्तम मास, malmas या लौद माह में दीपदान कब, कैसे और कहाँ करें, यही बात बताने वाले हैं। इस माह के अधिपति भगवान श्री कृष्ण हैं, यही कारण है इस माह का हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व माना जाता है। आइए इस माह में हमें दीपदान कहाँ, कब और कैसे करना है जानने से पूर्व यदि आप हमारे channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर एंड लाइक अवश्य करें। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हिंदू धर्म में अधिक मास को बहुत अधिक पवित्र महीना माना जाता है। इस अधिक मास में पूजा पाठ दान करना श्रेष्ठ माना जाता है। कहा जाता है कि malmas या अधिक मास में किए जाने वाले पूजा पाठ और दान पुण्य दस गुना अधिक पुण्य फल देने वाले होते हैं। इस माह में दीपदान और भी अधिक फलदायी माना गया है। दीपदान की महिमा पुरुषोत्तम मास के महात्म्य के चौबीसवें अध्याय में विस्तार से बताई गई है। दीपदान की महिमा बताते हुए महर्षि उग्र देव जी कहते हैं, बिना विधि के करने वालों को भी लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। यदि आप विधि विधान से दीपदान करना चाहते हैं तो हमारे Vedas में कहे हुए कर्म और नाना प्रकार के दान पुरुषोत्तम मास के दीपदान की सोलहवीं कला की बराबरी नहीं कर सकते। संपूर्ण तीर्थ, सब शास्त्र, योग, ज्ञान, सांग, संपूर्ण तंत्र शास्त्र, कृष्ण, चंद्रायण आदि समस्त व्रत, वेद का स्वाध्याय, गया श्राद्ध, गोमती नदी के तट का सेवन, हजारों सूर्य, चंद्र ग्रहण, सैकड़ों व्यतीपात योग आदि तथा क्षेत्रों में श्रेष्ठ कुरुक्षेत्र आदि और दंड आदि उत्तम वन भी पुरुषोत्तम मास के दीपदान के सोलहवीं कला को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए यह बस यह दीपदान धन धान्य को बढ़ाने वाला, पशु पुत्र पौत्र यश वैभव आदि को देने वाला अत्यंत गुप्त है। यह प्रत्येक व्यक्ति को नहीं बताना चाहिए। तात्पर्य यह है कि इसे हर किसी को नहीं बताना चाहिए। बांझ स्त्री के बांझपन को दूर करने वाला, स्त्रियों के सुहाग को देने वाला, छूटे हुए राज्य को देने वाला, मनुष्य की अभिलाषा को पूर्ण करने वाला है। स्त्री की इच्छा करने वाले को श्रेष्ठ सुशील पतिपरायण स्त्री की प्राप्ति होती है। विद्यार्थी को विद्या प्राप्त होती है। सिद्धियों के इच्छुक को श्रेष्ठ सिद्धि प्राप्ति होती है। गड़ा खजाना चाहने वाले को खजाना मिलता है। मोक्ष की इच्छा रखने वाले को मोक्ष की प्राप्ति होती है। जो पुरुष बिना विधि व बिना शास्त्र की महिमा के दीपदान करता है तो वह भी संपूर्ण कामनाओं को पाता है। हे वत्स, जो विधि के नियमानुसार दीपदान करे तब तो इसका कहना ही क्या। अधिक मास में दीपदान करने वाले व्यक्ति को अपने सभी कष्टों से मुक्ति और उसे जीवन के सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इस दिन किसी पवित्र नदी में स्नान करने के बाद दीपदान अवश्य करना चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो घर में ही नहाने के पानी में गंगाजल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद भगवान कृष्ण या भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करके इसके आगे एक दीपदान अवश्य जलाएं। इसके बाद शाम के समय भी भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करें। तुलसी के पौधे के नीचे एक दीपक अवश्य जलाएं। तुलसी के पौधे के नीचे दीपक जलाने के बाद किसी पवित्र नदी के तट पर भी दीपक जलाएं। यदि आपके घर के पास कोई पवित्र नदी नहीं है तो आप जहां पर भी पानी रखते हैं उस स्थान पर एक दीपक जरूर प्रज्वलित करें। शास्त्रों के अनुसार इस दिनों में दीपदान करने से दस यज्ञों का फल प्राप्त होता है। आइए जानें दीपदान किस प्रकार करें। दीपदान का मतलब होता है कि किसी योग्य स्थान पर श्रद्धा और नियम पूर्वक भगवान श्री कृष्ण का स्मरण और प्रणाम करके दीपक को जलाना। इसके तहत वह योग्य स्थान कुछ भी हो सकता है, जैसे नदी का किनारा, तालाब, पीपल का पेड़, तुलसी की क्यारी या किसी मंदिर में भगवान के आगे पूरी श्रद्धा के साथ आप दीपदान जला सकते हैं। इसे ही दीपदान कहते हैं। परंतु नदी या तालाब में दीपदान अत्यधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। आप इसमें से एक से अधिक स्थान पर भी दीपदान कर सकते हैं। ध्यान रहे, दीपदान के अंतर्गत दीपक पूरे अधिक मास में प्रतिदिन आपको जलाना आवश्यक होता है। आप तालाब या नदी के किनारे दोने में दीपदान रखकर उसे नदी में प्रवाहित कर सकते हैं। दीपक में तिल का तेल भी हो सकता है और घी भी, जैसी आपकी श्रद्धा हो। पुरुषोत्तम मास में प्रतिदिन प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि कर भगवान कृष्ण या भगवान विष्णु की पूजा करके तुरंत दीपदान किया जाता है। यदि आप भगवान श्री कृष्ण की पूजा तुरंत नहीं कर पाते किसी कारणवश, तो स्नान करने के तुरंत बाद भी आप दीपक जला सकते हैं। यदि आप शाम के समय दीपदान करना चाहते हैं तो शाम के समय दीपदान करते समय आपका स्नान करना आवश्यक है, तभी आपका दीपदान सार्थक होगा। दीपदान करते समय निम्न मंत्र का जाप करना अति उत्तम माना जाता है। यह मंत्र इस प्रकार है: शुभम करोति कल्याणम आरोग्य धन संपदा शस्त्र बुद्धि विनाशाय दीपकाय नमो स्तुति। दूसरा मंत्र है दीपो ज्योति परम ब्रह्मा, दीपो ज्योति जनार्दन है, दीपो हरत में पापम, संध्या दीप नमोस्तुते। अधिक मास में दीपदान का क्या महत्व होता है, आइए जानें। हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में अधिक मास दीपदान को अत्यधिक महत्व बताया गया है। ऐसी मान्यता है कि पूरे अधिक मास के दौरान दीपदान करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। उसमें भी अधिक मास की अमावस्या और पूर्णिमा को किए गए दीपदान को अधिक फलदायी माना जाता है। अधिक मास में दीपदान करके हमारे ऊपर भगवान की विशेष कृपा प्राप्त होती है और हमारे मित्र और सगे संबंधियों को भी यश व कीर्ति प्राप्ति होती है। अधिक मास में दीपदान करके मनुष्य के जीवन में सुख, शांति और समृद्धि कायम रहती है। अधिक मास में दीपदान करने से व्यापार में वृद्धि होती है। हमारे हिंदू धर्म में चूंकि दीप ज्ञान या प्रकाश का उद्योतक और हर तरह की अज्ञानता या अंधकार को खत्म करने माना माना जाता है, इसलिए भी हमारे लिए दीपदान का विशेष महत्व होता है।